Hello guys, good evening. Welcome you to the Azilite YouTube channel. So guys, आज हम करने जा रहे हैं अपनी नाउन की EXERCISE नंबर वन, ठीक है। तो आज हम वही सेंटेंसेस कुछ देखेंगे और इसमें कुछ सेंटेंसेस है आपके पास एरर्स के और कुछ होंगे फिलअप्स के क्वेश्चंस। तो आज चलिए इसको हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपके पास जो क्वेश्चन है वो आपको दिख रहा है आपकी स्क्रीन के ऊपर कि क्वेश्चन है कि the beautiful surrounding of the place enchanted me, ठीक है। The beautiful surrounding of the place enchanted me. अब गाइज देखिए, आपके पास जो सराउंडिंग यहाँ पे वर्ड है जो आपको दिख रहा है, सराउंडिंग वर्ड बेसिकली क्या है ये, अगर हम सराउंडिंग अकेले सराउंडिंग वर्ड की अगर हम बात करें तो गाइस सराउंडिंग वर्ड जो है आपके पास ये एक वर्ब होती है, आपने याद रखना है। सराउंडिंग जो है क्या है, ये एक वर्ब है, ठीक है। जैसे हम बोलें कि अ ग्रुप ऑफ, या हम बोलें a herd of, a herd of cattle is surrounding me, okay. तो मतलब जब आप कोई चीज़ को आपको कोई घेर लेती है कोई चीज़, ठीक है, तो आपने उस तरीके से वहाँ पर आप क्या लगाएँगे, सराउंडिंग लगाएँगे। लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो है ये सेंटेंस में एक सब्जेक्ट के तौर पर जो है सराउंडिंग यूज़ हो रहा है, तो मतलब यहाँ पर ये जो सराउंडिंग है ये एज अ नाउन यूज़ हो रहा है गाइस, ठीक है, क्योंकि ब्यूटीफुल जो है ये इसकी क्वालिटी को बता रहा है, तो ब्यूटीफुल आपका यहाँ पर एक एडजेक्टिव है गाइस, ठीक है, ब्यूटीफुल एक एडजेक्टिव है, तो यानी कि जो नाउन है यहाँ पर वो आपका कभी भी सराउंडिंग नहीं होगा, क्योंकि सराउंडिंग आपके पास क्या है, एक वर्ब होती है। तो इसका मतलब यहाँ पर सराउंडिंग नहीं आएगा गाइस, यहाँ पर क्या आएगा, सराउंडिंग्स। सो आपने याद रखना है कि नाउन की फॉर्म में आप कभी भी सराउंड नहीं लिखते, आप क्या लिखते हैं, सराउंडिंग्स। सो ये है आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो आपको मैंने बताया था नाउन में आपके पास इसी तरीके से आपको कुछ क्वेश्चन जो है वो मिलेंगे। आगे देखिए सेकंड क्वेश्चन में, you are among those man who earn name and fame not by chance but by hard work. अब देखिए you are among those, आगे देखिए दोज के आगे आपको पता है कि दोज के आगे आपके पास हमेशा ही जो है आगे प्लूरल आपके पास जो है वो सब्जेक्ट आएगा, ठीक है, प्लूरल। तो यहाँ पे मैन नहीं आएगा गाइज, यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास, यहाँ पर आ जाएगा आपके पास मैन आ जाएगा। तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। चलिए अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। वो थर्ड क्वेश्चन देखिए, the fan's blade has broken and we must buy a new fan before disposing it off. अब गाइज यहाँ पर the fans blade की बात हो रही है, तो मैंने आपको बताया था कि नॉन लिविंग थिंग्स के साथ आप कभी भी, ठीक है, नॉन लिविंग थिंग्स जो है इनके साथ आप कभी भी पोजेशन बताने के लिए, ठीक है, पोजेशन को अगर आप बताते हैं, यानी कि अगर आप कभी अधिकार के बारे में बताएँगे तो आप कभी भी यहाँ पर अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ आप नहीं करेंगे। तो गाइज यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, the blade of fan.
यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? द ब्लेड ऑफ फैन. मतलब नॉन लिविंग थिंग्स के लिए आप हमेशा ही ऑफ प्रपोजिशन का यूज़ हर सेंटेंस में आपने करना है। नेक्स्ट देखिए आपके पास they left their luggages at the railway station. As we know that luggages is your uncountable noun, but we know that we can not use S after the uncountable nouns. हम अनकाउंटेबल नाउन्स के बाद कभी भी एस का यूज़ नहीं करेंगे, इसको कभी भी हम प्लूरल फॉर्म में नहीं लिख सकते। ठीक है, तो ये आपके पास इस तरीके से और भी कई आपके पास अनकाउंटेबल नाउन है, जैसे कि मैंने लिखा बैगेज, ठीक है गाइज, ठीक है, मैंने लिखा बैगेज या मैंने लिखा सीनरी। इस तरीके से आप कभी भी सीनरी को सीनरीज नहीं लिख सकते। ठीक है, ये हमेशा क्या गलत हो जाएगा, ये आपके पास हमेशा गलत हो जाएगा। ठीक है, तो अनकाउंटेबल नाउन्स को आपने कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना है। जिस चीज़ को आप काउंट नहीं कर सकते या कह सकते हैं कि जिस चीज़ को आप सिर्फ मेजर कर सकते हैं, माप सकते हैं गाइज, उसको आप क्या करेंगे हमेशा, उस चीज़ को आप कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिख सकते। क्लियर है गाइज? ठीक है, लगेज, बैगेज, सीनरी, ठीक है, इस तरीके से आप इसको सीनरीज कभी नहीं लिख सकते। आगे देखिए, a trained gang of sailors was employed on the ship. A trained gang of sailors was employed on the ship. तो में जो गैंग है गाइस, गैंग जो है सेलर्स की अगर हम ग्रुप की बात करें तो सेलर्स के ग्रुप को आप गैंग नहीं कभी भी कहेंगे। ये आपके पास क्या हो जाएगा गाइस, यहाँ पे क्रू हो जाएगा। तो मैं इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम सिर्फ हम क्या बात करेंगे, हम सिर्फ कलेक्टिव नाउन्स के बारे में बात करेंगे गाइस। हम एक अलग से मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम कलेक्टिव नाउन्स के बारे में बात करेंगे कि जिसमें आपके पास जो है आप किसी भी पर्टिकुलर मेंबर्स के ग्रुप्स को क्या-क्या कहते हैं, तो वो मैं आपको अलग से बता दूंगा। अब इसमें आपके पास देखिए सेलर्स के ग्रुप को जैसे क्रू बोलते हैं, ऐसे ही अलग-अलग ग्रुप्स होते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा B E V Y bevy of girls, ठीक है, इस तरीके से ये इसका ग्रुप हो जाएगा। या मैं सिंगर्स के ग्रुप को कहें तो अ कोर ऑफ सिंगर्स कहते हैं, कोर ऑफ सिंगर्स। तो इस तरीके से आपके पास अलग-अलग टर्म्स आप यूज़ करते हैं कलेक्टिव नाउन या किसी के ग्रुप को बताने के लिए। क्लियर है गाइस? ठीक है, तो अभी इस पे अलग से एक वीडियो बना लेंगे। ठीक है, तो ये था आपके पास फिफ्थ क्वेश्चन। अब चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन के ऊपर। Sachin Tendulkar scored more than ten thousand runs. अब गाइस आपको पता है कि यहाँ पर जो आपके पास टेन थाउजेंड जो वर्ड है, बेसिकली ये रन्स जो आपके पास एक नाउन है, इसकी क्वालिटी को बताने के लिए ये एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है। तो मैंने बताया था कि एडजेक्टिव कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं होगा, तो यहाँ पर एस आप हटा दीजिए, एस नहीं आएगा, यहाँ पे सिर्फ आ जाएगा आपके पास thousand rupees, ten sorry ten thousand rupees नहीं, sorry runs, ten thousand runs. Clear है गाइस? तो यहाँ पर थाउजेंड्स नहीं होगा, यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा, थाउजेंड। ओके, क्लियर है गाइस? ठीक है, क्योंकि रन्स नाउन है तो उसके लिए एडजेक्टिव का काम कर रहा है, और एडजेक्टिव हमेशा क्या होगा, सिंगुलर रहेगा, उसमें कभी भी आपने उसको प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना, आपने हमेशा उसको सिंगुलर फॉर्म में लिखना है।
नेक्स्ट देखिए seventh question, Mister Khanna give me important information I had been waiting for the previous six months. तो गाइज आपको पता है कि यहाँ पे देखिए मिस्टर खन्ना ने क्या दी, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है, तो यानी कि यहाँ पे important information is basically acting your object, ठीक है, it is basically act as an object in your sentence. So इसमें आप इंफॉर्मेशंस जो है आपके पास, आपको पता है कि जो इंफॉर्मेशन है आपके पास वर्ड, ठीक है, इसको ये आपके पास क्या होता है गाइज, एक अनकाउंटेबल नाउन होता है, ठीक है, ये एक क्या होता है, एक अनकाउंटेबल नाउन होता है। तो इसको आप कभी भी एस लगाकर नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले बताया था कि अनकाउंटेबल नाउन को आप कभी भी प्लूरल फॉर्म में एस लगाकर नहीं लिखेंगे, ये सिर्फ हमेशा क्या आएगा आपके पास, इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पर ये जो इसका पार्ट है गाइज, ये बहुत एब्सोल्युटली क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसको आप करेक्ट कर लीजिए, यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, इंफॉर्मेशन आएगा। इस तरीके से और भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं अनकाउंटेबल्स वाले, जैसे आप मिल्क लिख देते हैं कई बार, ठीक है, या आप हेयर की बात कर लें तो हेयर होता है, ठीक है, आप हमेशा हेयर लिखते हैं, हेयर्स आप कभी नहीं लिखते, क्योंकि ये भी क्या है आपके पास अनकाउंटेबल नाउन हो जाएगा। तो ये गलत हो जाएगा हेयर्स, और हेयर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है गाइस। अब चलते हैं नेक्स्ट केस के ऊपर, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। देखिए Mohan did all this for justice sake. So guys इस केस में क्या है, मोहन ने डिड अपने साथ वर्ब लिखा, वर्ब की सेकंड फॉर्म, और यहाँ पर जो जस्टिस लिखा है जस्टिस सेक। अब एज you remember जो भी आपके पास मैंने बताया था हिसिंग साउंड वाले वर्ड्स होते हैं गाइज, हिसिंग साउंड वाले जितने भी आपके पास नाउन्स होते हैं वो हमेशा ही अपने साथ एपोस्ट्रोफी का ये कॉमा जो है ये लेते हैं, ठीक है। आप कभी भी एस का यूज़ जो है एपोस्ट्रोफी के बाद जो एस आता है इसका यूज़ आपने कभी नहीं करना है इनके साथ, क्योंकि ये गलत हो जाएगा। तो देखो जस्टिस बोलने में हिसिंग साउंड आ रही है लास्ट में, जस्टिस, पीस, जीसस, ठीक है, इस तरीके से ये वाले जो कुछ सेंटेंसेस है यहाँ पर आपने ध्यान रखना है। और कभी भी आप इसमें यहाँ पर जो एस लगा है ये नहीं लगाएंगे, इसका अधिकार बताने के लिए इस एस को यहाँ से रिमूव कर दीजिए और आपका राइट आंसर सिर्फ ये होगा, justice, then your comma, then your sake. So this is the case of possession in case of the hissing sound nouns, in case of your hissing sound nouns. Next case पे चलते हैं, a dash weight is too heavy for me to lift. So guys a dash weight की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा, a ton's weight, ton weight नहीं होगा, a ton's weight, T O N apostrophe S. जैसे मैंने बताया था कि वेट से रिलेटेड अगर बात करें, अगर हम टाइम से रिलेटेड बात करें तो उन केसेस में आप अपोस्ट्रोफी एस लगा देते हैं। जैसे कि मैंने लिखा a day's, a day's leave, a day's leave लिखा है तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे अ टन्स वेट की जगह आप टी ओ एन एस, मैंने वेट को बता रहा है तो मैंने यहाँ पे लगा दिया T O N apostrophe S. इस तरीके से आप कई बार अ पाउंड्स वेट भी कह सकते हैं, P O U N D apostrophe S, pounds weight. Clear है गाइस? ठीक है जी। अब चलते हैं नेक्स्ट केस पे, टेंथ क्वेश्चन पे, his dash behaviour was not good. तो आपको क्या लग रहा है क्या आंसर हो सकता है दोनों में से? देखिए His dash behaviour is was not good. तो एक है स्टेप सन्स और एक आपके पास है steps son. So guys your right answer will be step sons. क्यों? देखिए स्टेप सन्स पोजेशन बताने के लिए आप हमेशा ही जो स्टेप के आगे वाला जो सन होगा उसके आगे अपोस्ट्रोफी एस लगाएँगे। और अगर कभी आपके पास मान लीजिए मैं कोई और वर्ड लूं, जैसे मैंने लिया मदर इन लॉ, ठीक है गाइस, मैंने लिया मदर इन लॉ, तो मदर इन लॉ के लिए भी अगर आपको पोजेशन बताना है तो आप कैसे लिखेंगे? आप हमेशा लिखेंगे मदर इन लॉ, फिर उसके बाद आप अपोस्ट्रोफी एस लगाएँगे। तो ये बात आपने हमेशा याद रखनी है। So right answer is step sons. So ये हो जाएगा इसमें इसका राइट आंसर गाइस। क्लियर है? स्टेप सन्स कभी नहीं लिखना, पोजेशन बताने के लिए हमेशा स्टेप लिखिए, फिर सन के बाद एक अपोस्ट्रोफी एस लगा दीजिए। नेक्स्ट चलते हैं अगले केस में, the committee have met and it has rejected the proposal. अब देखिए कमेटी हैव मेट, कमेटी मिली। अब मुझे बताइए कि कमेटी मिली है मतलब कमेटी खुद क्या नहीं मिल सकती, उसके मेंबर्स आपस में मिले हैं। क्लियर है गाइस? इसमें बहुत कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि बेसिकली कमेटी तो हमारे पास एक कलेक्टिव नाउन है, कमेटी हमारे पास एक कलेक्टिव नाउन है, बट हम ये सोचते हैं कि जो कलेक्टिव नाउन है ये तो सिंगुलर वर्ब लेगा और सिंगुलर वर्ब जब ये लेगा तो यहाँ पर तो हैव लगा है। बट गाइज मैंने बताया है कि जो आपके पास कमेटी है या आपके पास कोई भी कलेक्टिव नाउन है वो ज़रूरी नहीं है कि हर बार सिंगुलर वर्ब ही लेगा, वो कुछ केसेस में सेंटेंस के अकॉर्डिंग जो है वो प्लूरल वर्ब भी ले लेता है जब हम उसके पर्टिकुलरली मेंबर्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, जैसे मैं अगर सेंटेंस बोलूं, जैसे मैंने सेंटेंस लिखवाया भी था आपको एक कि the team are divided according to their captainship, मतलब कि जो टीम को उनकी कैप्टनशिप के अकॉर्डिंग डिवाइड किया गया, मतलब उनके अलग-अलग मेंबर्स के अकॉर्डिंग उनको डिवाइड किया गया है, तब आप वहाँ पे प्लूरल वर्ब लेंगे। बट यहाँ पे कमेटी लिखा था तो कमेटी के मेट हुई है, कमेटी मिली है आपस में, तो यानी कि उसके मेंबर्स मिले हैं, तो यहाँ पे हैव बिल्कुल करेक्ट है। बट जैसे ही हम आगे जाएँगे हमें यहाँ पर इट दिख रहा है गाइस, तो इट मतलब कि यहाँ पर गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि इट तो आप तब यूज़ करेंगे जब आप सिंगुलर वर्ब लगा रहे हैं, जब आप क्या कर रहे हैं, सिंगुलर वर्ब लगा रहे हैं, बट यहाँ तो प्लूरल वर्ब है, तो यानी कि यहाँ पर भी फिर आपका इट नहीं आएगा गाइस। ठीक है, यहाँ पर भी आपका इट जो है वो नहीं आएगा। सो क्वेश्चन अराइज ये होता है कि अगर इट नहीं आएगा तो फिर यहाँ पे क्या आएगा? तो देखिए हम मेंबर्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका हो जाएगा they have rejected the proposal. Means अगर मेंबर्स मिल रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग फिर यहाँ पर भी क्या आएगा, they and then your have. Clear है गाइस? ठीक है जी। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिए, the flock of birds dash always seen in the morning. Option is is या आर. देखिए फ्लॉक की बात हो रही है तो यानी कि बर्ड्स के ग्रुप को हम फ्लॉक बोलते हैं, मतलब फ्लॉक जो है ये कलेक्टिव नाउन है आपका बर्ड्स के लिए, तो यहाँ पर आप इसके लिए हमेशा सिंगुलर वर्ब लगाते हैं, तो right answer will be your is. Clear है गाइस? राइट आंसर क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the family dash left the house. Now family, यहाँ पर फैमिली ने घर छोड़ा है अपना, मतलब पूरी फैमिली एक साथ गई है घर छोड़ के, यानी कि कलेक्टिवली बात हो रही है, तो कलेक्टिवली बात हो रही है तो आप हमेशा क्या लेंगे, singular verb. So right answer will be has. The family has left the house.
नेक्स्ट देखिए what dash the criteria for selection now you know that मैंने अब क्लास में बताया था कि कुछ ऐसे वर्ड्स जिसको आपने नंबर चेंज द नंबर के बेसिस पर आपने डिटेक्ट करना है, ठीक है? कुछ ऐसे नाउन्स जिसके आपको चेंज द नंबर्स पता होने चाहिए। तो बेसिकली अगर हम नाउन को कैटेगराइज करें तो नाउन जो है वो बेसिकली चेंज द नंबर और चेंज द जेंडर तरीके से भी अलग अलग फॉर्म में कैटेगराइज आप कर सकते हैं। आपको हर वर्ड का नंबर और हर वर्ड का जेंडर भी चेंज करना आना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर बेस्ड भी कई बार क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो क्रिटेरिया जो है बेसिकली ये एक गाइज याद रखना, ये एक प्लूरल है, ये प्लूरल फॉर्म है किसकी? ये प्लूरल फॉर्म है क्रिटेरियन वर्ड की, क्रिटेरियन वर्ड की प्लूरल फॉर्म है। तो अगर हमें पता होगा एग्जाम में कि ये तो प्लूरल फॉर्म है, क्रिटेरिया वर्ड जो है प्लूरल फॉर्म है क्रिटेरियन की, तो यानी कि इसके अकॉर्डिंग भी फिर प्लूरल वर्ब लगनी चाहिए। अगर यहाँ पर क्रिटेरियन लिखा होता, क्रिटेरियन लिखा होता तब आपकी यहाँ पर इज़ वर्ब लगती गाइज, ये हमेशा याद रखना मेरी बात को, ठीक है। अगर यहाँ पे क्रिटेरियन होता तो यहाँ पर आप इज़ वर्ब लगाते, बट क्रिटेरिया है then you will used are here. So ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ। इस तरीके से अगर मैं इसी केस को थोड़ा और डिस्कस करूँ तो ऐसे और भी कई वर्ड्स हैं जो मैंने बताए थे, जैसे कि थीसिस का प्लूरल हमेशा क्या होता है, थीसिस, ठीक है। इस तरीके से लेक्यूना का आपके पास जो है प्लूरल हो जाता है लेक्यूने। ये बहुत सारे ऐसे केसेस बनते हैं गाइस, ठीक है। जैसे मैं बात करूं हाइपोथेसिस, तो इसका प्लूरल क्या हो जाएगा, हाइपोथेसिस। तो इस तरीके के और वर्ड्स हैं, इनके ऊपर अलग से वीडियोस बना दी जाएगी। सो डोंट वरी गाइस, सारा आपको केस यहाँ पे क्लियर करवाए जाएंगे, सारे के सारे केसेस। आगे देखिए fifteenth question, the astronomer who predicts the future has arrived. Now guys, astronomer के अकॉर्डिंग हु रिलेटिव प्रोनाउन लगा है और उसके आगे एस्ट्रोनॉमी एस्ट्रोनॉमर के अकॉर्डिंग प्रेडिक्ट्स लगी है, but can you tell me that astronomer क्या कभी किसी का फ्यूचर बता सकता है गाइस? एस्ट्रोनॉमर क्या किसी का फ्यूचर बता सकता है? Then the answer will be no, ठीक है। तो एस्ट्रोनॉमर फ्यूचर नहीं बताएगा, वो कौन बताएगा फिर? एस्ट्रोलॉजर। एस्ट्रोलॉजर आंसर बताएगा, फ्यूचर आपका बताएगा, ना कि कोई एस्ट्रोनॉमर। तो ये कुछ क्वेश्चंस मैंने लिए थे जिसमें हर टाइप का मैंने आपको डिस्कस किया। मतलब मैंने आपको ये बताना चाहा कि इन 15 क्वेश्चंस में कुछ केसेस एपोस्ट्रोफी एस वाले आपके पास आए, ठीक है, कुछ केसेस एपोस्ट्रोफी एस वाले आपके पास आए, कुछ केसेस आपके पास वेट से रिलेटेड आए, कुछ केसेस आपके पास काउंट कलेक्टिव नाउन से आए, कुछ आपके पास यहाँ पे भी कलेक्टिव नाउन से आए, कुछ आपके पास इस तरीके के वर्ड्स, कुछ नाउन्स जो आपके पास सेंटेंस में गलत तरीके से यूज़ किए गए हैं। तो इस तरीके से ये देखिए चेंज द नंबर वाला केस एक आ गया। तो इस तरीके से मेरे बोलने का ये मतलब है कि नाउन के क्वेश्चंस जो है वो टाइप्स उनके कैसे बनते हैं वो मैंने आपसे यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं।
तो गाइज़ हम नेक्स्ट EXERCISE भी करेंगे, धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। आप वीडियो देखते रहिए और अपने फ्रेंड्स को वीडियो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है गाइज़। और आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, ठीक, क्लियर है गाइज़। और जो वीडियो यूट्यूब पे जो लाइव लेक्चर्स की वीडियोस है उसे ज़रूर देखिए और वहाँ से समझने की कोशिश कीजिए, बिल्कुल डेप्थ में आपको सारे चैप्टर्स करवाए जाएंगे। सो गाइज आई होप आपको मेरा लेक्चर समझ आया होगा। So thank you so much.